नमस्कार दोस्तों और फेफडों में जमा बलगम को बाहर निकालने में मदद करती हैं और खांसी को ठीक करती हैं इसके अलावा अस्थमा और स्योपीडी से पीडित व्यक्तियों को भी डॉक्टर बायोकॉफ सिरप को लेने की सला दे सकते हैं बायो कोफ सिरप वायुमारक की मांसपेशियों को रिलैक्स करके और फेफडों के सांस लेने के रास्ते को चौड़ा करती है। बायो कोफ सिरप को लेने के बाद फेफडों के वायुमारक चौड़े हो जाते हैं, जिसकी वज़ा से अस्थमा और COPD से पीडित व्यक्तियों को सांस लेने में आसानी हो जाती हैं। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में बायो कोफ सिरप की वज़ा से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। भूक कम लगना, छाती में जलन होना और मुंग के स्वाद में बदलाव होना आदी साइड इफेक्स बायो कोफ सिरप की वज़ा से हो सकते हैं। इसलिए आपको बायो कोफ सिरप को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इसलिए दो साल से कम उम्र के बच्चों को बायो कोफ सिरप को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए। बल्गम को बाहर निकालने के लिए और खांसी को जल्दी ठीक करने के लिए आपको बायो कोफ सिरप के साथ साथ हर रोज दिन में दो से लेकर तीन बार गर्म पानी की भाप लेनी चाहिए। ताकि फेफडों में जमा बल्गम पतला होकर आसानी से बाहर निकल सके और इसके अलावा आपको बर्फ वज्यादा ठंडे पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। लगातार ज्यादा लंबे समय तक बायो कोफ सिरप को लेना रेकमेंड़ नहीं होता है। अगर आपको बायो कोफ सिरप को लेते हुए एक सप्ता से भी अधिक का समय हो चुका है। और आपकी खांसी अभी तक ठीक नहीं हुई है। तो आपको डॉक्तर से दोबारा परामर्श लेना चाहिए। ताकि आपका डॉक्तर खांसी होने के कारण का पता करने के लिए दोबारा से जांच करवा सके। वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में बायो कोफ सिरप को लेने के बाद ज्यादा नींद नहीं आती है। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को बायो कोफ सिरप को लेने के बाद नीन अधिक आती है या चक्कर आते हैं, तो ऐसे व्यक्तियों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्पता की आवशक्ता होती है, बायो कोफ सिरप के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि बायो कोफ सिरप के साथ शराब का सेवन करने की वज़़े से साइड इफेक्ट्स होने का जोखिम अधिक हो जाता है, और नीन्द आने की समस्या बहुत ज्यादा गंभीर हो सकती है बलड प्रेशर बहुत ज्यादा होने पर और कोई दिल से संबंधित बीमारी होने पर बायो कोफ सिरप को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्टर की सलाह के बिना बायो कोफ सिरप को नहीं लेना चाहिए अगर किसी व्यक्ति को बायो कोफ सिरप या इसके किसी भी इंग्रीडेंट से एलरजी है तो ऐसे व्यक्तियों को बायो कोफ सिरप का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका बायो कोफ सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।